कि अज़िए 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 विडियो में तो गाइज आज हम निकल गए अर्ली मॉर्निंग काइज हम लोग इतनी शांदर जगह जा रहे हैं लाखा मंदर जो काफी दूर है मुझे पता है 120 किलोमेटर करीब दूर है बाट मेरा जाने का मंदर मैं इसके बारे में पढ़ा था और देखा भी था तो मैंने का डिसाइड किया चलो आज आपन लाखा मंदर चलते हैं पूरी वीडियो में बने रहा है तो मैं बताऊंगा इस मंदिर की खासिया और हम जा रहे हैं लाखा मंदल अब बहुत ही सुंदर जगा है बहुत ही सुंदर कहा हो है पूरी वीडियो में लाइक शेयर फॉल सब्सक्राइब करना मत बूलना या ज्यादा नहीं मेरेको अभी दो धाई दो धाई गंटे लगेंगे पहुचने में सुबहा निकल गया था जल्दी अचना की प्लैन बना हमारा कल तो वस निकल गए और चना प्लैन ही सबसे बढ़िया होते हैं देट पर काम होते हैं देट पर निकल लो जो दो चार बंदे आने होते हैं और कटकलो चुप-चाप तो आप लोगों को मत महिश्यों की सीरीज पसंद आई हो तो प्लीज याद जिन नहीं देखिए प्लीक जिन नहीं देखिए गाइस प्लीज जाके चैनल पर आजाके देख सकते हैं आप लोग तो जाज का मौसम थोड़ा ठीक है मदब कड़क्ती धूप नहीं देखिए यार और अभी पहले जाएंगे सासपूर सासपूर से कटना है अपने को हम अंदल टेंपल की और गाड़ी में तेल फूल करवाई दिया है तो कोई लोड है नी और एक फूल मदब एक फूल टैंक जो मैंने करवाया अब डाउन तो करी देखे गाड़ी आराम से गाइस तो यह रोड चकाउट करो यार क्या ही सुन्दर दिख रही है एकदम नीली बहुत प्यारा है वाई बहुत पहुत और देखे विगाए एक जगाएं बाई क्या रोड एक दम मखण वाई और क्या ही जंगल है ऐसा लगा मैं किसी फॉरण जगा चुका हूं क्या मज दिख रहा है कि नहीं जगा है वाई पहली बढ़ारा में दर बदर धूप बहुत हास पड़ रही है और आप तेज होगी और समय नीथी औरे बहुत कर यह फॉल देओ कितना सुन्दर दिख रहा है यार ओ तेरी यहां देखो लोगों ने क्या हाल मचा रहा का अब दोस्तों देख रहो बहुत पतली रोड़ा यहां की बहुत पतली क्या अगर एक बस आजाए तो गारी निकल नहीं सकती है यार बहुत बुरे हाल है वह पतली रोड़ा है यार जो जाम लगया पीछे बस खड़ी हो कैसे निकलेगी बाइगाट फाइदा होता स्कूटी का पहाड़ों में आने का बागी हम पे कार होती ना तो भाई अटक जाते है अपन भी घंटों लगते है अपन को वह से निकलने में घंटों नहीं तो 15-20 मिनट तो कहीं नहीं गए आदा गंटे करीब बचलो कोई बात आपन निकलेगाई बहुत ते इतो हरे हों कित अपके संदर रिवेर अब वलेको मां गंद मचाना स्टाट साइड में ना रे दोरै बैया जाओ गे हरामी हो इसके नदी पानी है खोलो ओकिना रवह फिर Season when जाना सटाट हो दों वहा पे करे में का सभीय था निंटनी निला पानी मस्त न दीन यार्व क्यान पंच्छ invest पानी यह दो बहुत है ये के जब प्यारा यह का सब्सक्राइक बंच्छ साथ यहें Lawrence खोनी रगंटन कर थे ह्टे ओने ठेम्ध में बनाो है सित्व समस्पान यहार प्रवाइब ना कुछ ही भी नहीं है इसमें पेड़ पूरा लाल पीला हो रहा है तब अलग कलर का उड़ा थोड़ा तो नहीं हो रहा है वह दोस्तों ये व्यूच अप्मारों गार क्या इस उंदर बाइग काड एड़ो जो थोड़ी खराव है बड़ी जो पहाड है नेक्स लावेल दिख रहे हैं भाई हरे हरे मौस्तिक दौं तो रोड़ साथ बैठ गई है धर वाली पैंकरी है बाई और ग्रीन ग्रीन कितने हैं यह पहाड इधर वाले अना अजीब करी टाइप के पहाड भी देखें पिछे था एक फैनली घंटों के सफर के बाद हम आने वाले है यार भाई बहुत दूर से आरे हम लोग बहुत दूर से दिमाग कि धाई हो गया यह कोई ग डोग पता नहीं क्या था रहे पानियों में लाखाम अंडल का गेट यह रहा विलकम टू लाखाम अंडल पांच किलो मीटर चक्रत यहां से 73 किलो मेटर दूर है और टाइकर फॉल 52 यह दो यार क्या ही नजारा है या वाव क्या ही पानी है बहुत सुंदर दिख रहा है तो चल रहे है उपर थोड़ सी चड़ाई यह दे चड़ाई नहीं है अब ले लिए हमने साथ जूदे चपल यहीं निकालते हैं कि मंदर यहां से थोड़ा सा उपर है जूद निकालते चलो यहां पर साइड में रख देते हैं निकालके बहुत गर्मी हो इसे बहुत जदा करने हैं अब हम जा रहे हैं उपर गास यह न बहुत जाधा घरम हो रहा है इतना हीट के में क्या बता हूँ अब हम पाओं अग्रहा दोलते हैं दन उसके बाद दरशन करते हैं मंदिर में तो गास मन दिर भूत ही खूप सूरा बना हुआ है या वह मतलब चैदानाथ की तरह ही है कि डानाथ हमारे के डानाथ मतम मंदिर की थोड़ी सी जानकारी दी जाएगा आपको इतना पता है मेरा नाम पंदित महमनन भोडे बिटा सबसे पहले जो बार से टुडिस्ट रोक आते हैं उनके लिए हमारे इस्टिजिप्ता के तरफ से उनको असिर बात इस मंदिर की खोज गयैमाता ने की है को माता एक जमना नदी पार से आती थी दि बेहरी नदी पार से 1 घया आती थी महाराजा की मंदिर के अंदर जाके सिबलिंग पे दूद की धार चड़ा के अभ शेख पुजा करती थी अंदर वाला जो सिबलिंग है वो सत्यू का है जिस्व में लक्षमी सर्शती सत्यमा का अफ्तारवा था आपने पार्वती मा के चरण देखे हैं पांच साल की कनिया रूप में पार्वती मा ने सिप पाने को घोर तपश्या की है बाराहजार साल तक तब जाके भुले बाबा परसन हुए है ये लाल रंग का सिपलिंग है ये तिरता योका है राम जी के टेम का ये सिपलिंग की अस्तापना समुदर के बीच में की है ये सिपलिंग या तो राखा मंडल के सिप मंदिर में मिलेगा या तो सोयत बंद रामे सुर में ये पूरी भारत देश में कहीं और जगे ये सिपलिं है दौपर्यों का है किरुषन जी के टेम का किरुषन जी का अवतारा हुआ था। डौपर्योग में यौप पे 33 कोटी जेबी देबता है सवालाइक सिब्लींग की यहां पे रस्तापना है यहां पर 15 अप्रेल को एक विसाल मेला लगता चार धाम के कपाट उसके बाद खुलेंगे, जिस बेटी का और बेटे की साधी हो जाती है, फिर किसी के बच्चे नहीं होते हैं, यहां पे महास्यों रातरी में, एक रात में किसी मा, बेटी, बेहन, वो ने तन्मन धन से तपस्या कर ली, तो एक साल के भीतर उनका बेटा होत है, या पे बार्दान बेटी बेटे का मिलका है, जिस गय ने इस मंदिर की खोज करी है, उस खोर के निसाने, खोह क्यते हैं, आप लोग बेटी, एधे जिखो आप लोग के गोडू क्य नि nessa इस मंदिर की बनावाट ये मंदिर उपर से बनाया गया नीचे को हतेली के उपर विष्वा कर्मा ने इस मंदिर का निर्मान किया भीम सेंद के हतेली पे बनाया गया ये राक्षस है मैसा सोर राक्षस इसने भैंस का रूपधारन किया और भगबान को भक्षन करने जा रहा था मापा जी समझगी दूरगा मा कि मेरे पती को भक्षन करेगा उसने उसकी टांग पकड़ ली कमर पे गदा मारा शिर पे पाउं रखा उसको दबोच दिया है और को जलाने के लिए लाका महल बनाया लक्षक है वह यह जगे है बेटा यहां पे चारों तरफ की रील है लगी हुई कि शीट के नीचे आज भी लाख है यहां पे महल था महल पे दुरियत दन्ने आग लगा दी महल जल गया यहां से अंदर करोंट शुरूंग है यह सुरूंग किस ने बनाई पांडों को बचाने के लिए कोई बेटा बेटी बोल सकते हैं बोलो जेवी किसने बनाई यह सुरूंग पांडों को बचाने के विधूर जी ने यहां से शुरूंग बनाई पांडों को बार निकाला नीचे शरक पे आते समय आपको यह गुफा मिलिया पांडों गुफा पांडों को यहां से विधूर ने उस गुफा से बार निकाला उसक उसके ठीक सामने से जो सुरूंग है वापके बिरहट राजा के यहा निकलती है। जहां पे पांडों ने नोकरी करी है। इसके बगलमें गूसरी सुरूंग है। वह आपके पुर्चेतर में निकलती हर्यामा में पंजाब जहां पे माँ भारत के रराय सोरू होई है उसके अंदर तीसरी सुरूंग है वह आपके किदारनाथ बदरीनाथ निकलती है जहां से पांड़ परोग सर्ग लहनी गई यह मूर्ती कौन सी है जिबी मैं तुमको तुमान तो खोड़ो सतिमाता सत्यमाने बोला अपने पती द्यव के लिए जैसे तुमारी द्यवता तुमारे साथ है कि पति द्येव मेरे माईके में आपके सत्रॉाल में यग्य हो रहा है आप चलिए भगवान ने उनको जबाब दिया देवी हमारे लिए कोई चिठी नी कोई निमंतर ने कोई ब्लाव नी हम लोग को आजाएंगे वहांके हमारा अपमान होगा सती मानी अपनी पती की बात में मानी उनकी आपस में लड़ाय जगडा हो गया है तुम्हारा भी होता है लड़ाय जगडा तो ये परंपरा से चल के आया है मेरा तो बहुत जादा होता है सत्यूं में इनका रूब में ढर्ब के अर्ब लो जय और दिर् दयद्वापर में wreck all sacrific ये कलियुग है कलियुग में ये संकर भगवान जी है बोले बाबा सतिमा के पतिजेव इनका हीरे मोती का मकोट है ये राक्षास है दानम इसके खोपड़ी पे उपर मुंडी है ये मसान का निसान है कि शिबलिंग धर्मराजी दृष्टर महाराजनी इस स्विलिंग का नाम है मडले शुर। महादेव के नाम से क्या वोला मैंने मडले शुर। हमारे लाखा मंडल के अंतरगर्ट में चोब इसकों के बीच में जिनकी निर्टू होती ची उनकी डेड़ बोडी यहां आते थे पजारी अपने घर से गंगा यमना जल लेके आते थे मंतर द्वारा उस पे जलका छीडा मारा जलका छीडा गेरा मरावा आदमी जीवीत होता थ जैसा ये मैदान है जैसा मैदान पहले इनके ऊपर था तो यह है है 2ユि यहां प्शा निकल देए पहले भी दो सो तीन सो चार सो मिटर तक एंब्र और उंट कर वाले मता है अज़ Ihnen कर दोुस एक हमारे भारत में हमारे देस में हमारे हिंदु़ष्टान में चेंड से बिमारी कोौना कि भारत में और फ्हार है हमारे पूर इसे च्छेतर में अभी तक क्यों सभी तर्ड़ा आप लंगई शिविलिंग पे शिविलिंग है अत्वूत सिविलिंग चिंता हरण महादेव इस बगवान के दर्शन करने से सारी चिंता दूर होती है शिविलिंग है पारडशिव सिविलिंग पारडशिव सिविलिंग जैसे आप अपने परिवार से बच्चों से मापाप पिता बाइबैनों से चौर करते हैं आपका प्यार बगवान अपने अंदर समा लेता है ये सिबिलिंग राजा सगर के साट हजार बेटेजी कपिलमुनी ने उन्को सराप दिया सारे भसम हुए बागिरत जी ने उनके कूल में जब लिया सिब की आप लोगों के साथ जन्म जन्म के पित्र जबताओं का उद्दार होता है अपने मुबाइल अपने मुबाइल अपने मुबाइल लगा वजा वहां पे दिलिया जैसा कि आपने पूरी कहनी सुनी इस लाखा मंडल की लाखा मंडल टैंपल की जो जो विसेशता है वो पंड़े जी ने मेरे को भी बहुत बड़ा बहुत ग्यान दिया और आप लोगों को भी वीडियो वीडियो की दुरूप तो वैच चलते हैं आप नीचे सब लोग वेट क जाने कुछ खाते हैं में कुछ खाया नहीं है तो फाइनली घंटा घर तो पहुंच गया मैं और आप गाइस वीडियो करता यहीं पर एंड और चलता हूं घर टाइम हो गया है नौ बज़ गया है जब फंद्रा मिनट लगे यादा घर पहुंचने में आप आज के वीडियो में तब तक लिए बाइबाए गाइस